अब बॉल्कुल ठीक हूं तो आज आप मुझे देख रहे हूंगे बिलकुल लाली पाउडर लगा कर मैं हो गई हूं बिलकुल रेडी और अभी हम लोग चल रहे हैं तो आप लोग सोच रहे होंगे यह लोग कहां जा रहे हैं तो मैं आपको बता दू यहां पर एक मेला है मेला बोले तो एक मतलब बहुत पहले टाइम से मनाते आ रहे हैं वो सांस्कृतिक पर्व बोलो चाहे मेला बोलो कुछ भी बोल सकते हो आपर देखता भी आते हैं तो ऐसा हुआ कि अभी मैं यहां आ गई हूं तो मैंने सोचा क्यों ना दर्शन करने भी जाया जाए कितने टा मेरा एक तरफा मुड़ बन गया कि हां मेरको जाना है कुछ काम भी हो गया तो इस वज़े से मैं आगे और उसी बहाने में दर्शन भी कर लूँगी क्योंकि जब मैं नाइन्थ क्लास में पढ़ती थी उस टाइम पे मैं गई थी उस मेले में उसके बासे में आज तक कभी न आप लोगों को पता ही है लड़िकियों और लेडिजों का एक घंटाए में तो मेक अप होता है रेडी होते हैं मैंने सुचा अब खेत में पहुंच चुके तो वीडियो स्टार्टिंग की जाए क्योंकि हम जाने वाले हैं और मेरे साथ हैं मेरी दो बहने यह है मेरा पर्स है और उदर पूरा काला हो चुका है जंगल इस काले जंगल से ही हमको जाना है आज क्योंकि पूरा जंगल जल चुका है और वहां पहुंचते पहुंचते पता नहीं कपड़े क्या ही हो जाएंगे हमारे साथ में हमारे और भी है लेकिन सब अलग-अलग हो रखे हैं उपर कि दिख रहे हैं मुझे तो गाउं से ऐसा होता है अभी सब की छुटियां पढ़ी है तो सब लोग घर में आया है और इसलिए दर्शन करके आ जाते हैं मेला देखकर भी आ जाते हैं साथ-8 साल हो चुके हैं मुझे मेले में ना जाकर अभी हम पहुंच गये हैं जले होए ज पंखलाने के लिए तो इसको में घर लेके आया थी जो हाथ वाला पंखा है और पैदल चलने के लिए बहुत जादा है इतना दूर है इतना दूर है तो भगवान के नाम पर तो जाही सकते हैं और इधर गुच्छिया मिलती है अब लोगों को पता नहीं होगा पता होगा कि दवाई का काम भी करता है जब उसकी सब्जी खाते हैं तो वह भिकता भी है उसको खरीदे भी है लोग खरीद कर फिर आगे बेशते हैं ऐसा चलता है तो यहां देखो अभी हम ऐसे से जा रहे हैं वाव आसाम तक यह ब्लैक हो जाएंगे वाइट से कलर करने की ज़रूरती निया चलते हैं आपको भी ले के चलते हैं आपके दर्शन करवाएंगे हम कर रहे हैं यहां पर वेट क्यूंकि हमारे भाई और यहां पर एकदम छायाँ छाया हो रहा है तो हम लोग यहां पर बैठना जरूरी समझा और यह उन्र बैठे वे और नाम लेते लेते हमारा चल रहा है और हम पीछे हैं जंगल हमने पीछे छोड़ दिया है अब हम में रोड में आ गए हैं अब हम रोड़ी रोड जाएंगे और रोड से चलने के लिए भी कम से कम कितना होगा दो तिल नुवेटर तो होगा लगभग इतना पुरा आइडिया नहीं मुझे लेकिन सबस्क्राइब के लिए लिए और हम लोग और आगे पहुच चुके हैं मदलब जहां पर पानी मिलता है हमको क्योंकि जहां से हम आए अभी तक बीच में पानी नहीं है यहांपर है डाइरेक्ट और शूरत का पानी आता है तो हमारे लाइग पहुलते है मूल पानी बहुत होता है और टेस्ट ही होता है मतलब स्वाद अलग ही होता है इसका जिसे शहरों में पानी का टेस्ट होता ना वैसा नहीं होता तो अब हम लोग यहां से आगे जाएंगे अभी बहुत चलने के लिए ऐसे थोड़ना में अपने भाईयों को बोलती हूं बहुत समझधार है एक दिखाओं आप लोगों को यह देखो दोनों भेनों का पर्स कंदे में डाल के चल रहा है वीचारा हम लोग फोटो किष्टे लगए वापे और यह पर्स लेके चलने जारा चले जारा इस अभी चलते-चलते मेरे पैर कट गये हैं जुत्ते से पुरा जुत्ते मेरे हाथ में यह देखो रोड और मेरे पैर के हालत देखो कितने सुन्दर हो रहे हैं तो मैं चल रही हूँ खाली पैर मतलब नंगी पैर चल रही हूं मैं जुत्ते नी पहने मैंने क्यूंकि इससे ना पिछे वाला हिस्सा लेदर का यह ते से कड़ भी रहा है हम पहुँच चुके हैं को मारे पैर के आपको सामने दिखुआ है कोटी गाउं और युटि आपको यह दिख रहा है ना देदार इंग और आप से करे दो द निकलेंगे और मेरे मेरे और मेरे मेरे घुबल के अबऺ आवाज कर लेंधां रही है Hemे क्या और नेटारते और दुक्तर lagi और मेरे और देख तो संदी मेरे पैर में कुछ चुब है तो गई अभी मैं नंगे पैर ही आई हूं ऐसे में तो कोई बात नहीं कभी कभी ऐसे भी चलना पड़ता है और हम पहुंच गए हैं यहां पर तो अब हम लोग चलते हैं अच्छी चेके इस पर बैठ जाते जहां पर महराज थोड़े नजदीक पहुंच गए हैं सामने रास्ता देख रहे हो यहां पर आएंगे मतलब हमेचा यहीं पर आते हैं तो हम इस पर यहीं पर बैठे हैं देखने के लिए और जितना हो सके का मैं नजदीक से दिखाने की कोश्री करूंगी लेकिन मुझे ज्यादा सब्सक्राइब नहीं है फिर भी बहुत से लोगों को देपता आता है मतलब देपता का जो रूप होता है किसी लड़कियों में लड़कों में आता है तो उनको देखके ना मुझे डर लगता है तो नसदीक जाने में थोड़ा मैं डरती हूँ कि कि दूओ को ठीजर से भी बहुंप कर दो कर दो कर दो और दो कर दो कर दो कर दो दो कर दो कि अज़ चार कि जड़ा लुट है आजब प्रिफिए ते दिदी लुट्टिए इसन लुट्सरा नारेश करने दिदी लुट्सरा जाहिं किनि अपाई खिना जी अपाई पर दोगा जी। बाशिक महराज आए हैं और अपना स्थान ग्रहंड कर लिया है यहां पे लगी है खाने की कुछ शौप्स छोटी-छोटी यह देख सकते हैं वहां पे खिलोनों की शौप्स अभी हम आये हैं कुछ खिलोने लेने क्योंकि हम भी बच्चे बन गए हैं तो अभी मेरी भेन को चा तो लेंगे वैसे प्राइज मेले में कभी साही नहीं रहता क्योंकि महेंगा ही लगाते हैं वैसे इन लोगों को भाड़ा लगता है दूर से लाते हैं तक वैसलिए फिर भी अगर फिक्स हुआ तो लेंगे तो यहां पर हमारे जानने वाले आए हैं यहां भी पहुंच गए आप भी पहुंच के अजानी की अब तो पहुंच तरिया आपने भी नी छोड़ा तो हमने अब और किया है दो हाफ चौमिन और हम खाएंगे पानी पूरी क्योंकि पानी भी दिखा है हमें यहां पर देखते हैं टेस्ट करते कैसा बना है चौमिन पनके भी रेड़ी हो गया यह देखो एकदम टेस्टी बनाया है चाहां पर इतना टेस्टी मिलना बहुत मुश्किल होता है बड़ टेस्टी है तो यह लोग मज़े लेके खा रहें अभी हम लोग पानी पूरी भी खाएंगे कैसा है हाँ है अच्छा है ठोड़ा-ठोड़ा या बॉलनी पारी यह पाप बाबभी और लोग लगे हैं पकोड़े और इधर है यह लोग तो अब हम लोग पकोड़े यहां पर बहुत भीड़बाड हो रही है कर दो कर दो कर दो कर दो अब हम लोग यहां से निकल रहे हैं क्योंकि हमको पैदल चलने के लिए बहुत जादा दूर है तो अगर हम लोग लेट करेंगे हैं फिर तो हमको वहां पहुंचने में बहुत देर हो जाता है और जंगल का रास्ता आप सो को पता है सब बहुत प्रॉब्लम होता है तो इसके बाद हम लोग यहां से निकल रहे हैं और जितना हमने देखना था देख लिया दर्शन भी हो गए हैं तो अब हम यहां से जा रहे हैं तो जो हमारे साथ में आए थे उनको डूण लेते हैं एक बार क्योंकि सब इधर उधर भाग चुके हैं और जब हम लोग यहां है जखोली मेले के नाम से ही जानते हैं इसको पीछे कुछ रीजन है जो मुझे कम्प्लीट नहीं पता है तो आधा ग्यान देना सही नहीं है इसलिए मैं वो चीज बताना नहीं चारी लेकिन जो मैंने नानची से पूछा था मारे गाओं के तो वो बोल रहे थे कि कोई राक पूछी हुए या कुछ उन्होंने कुछ बोला अब इतना क्लियर तो मुझे भी नहीं पता तो कुछ बोला होगा अब महराज को तो महराज ने दया आकर उनको यह बोला कि चलो तुम्हारे नाम से हम एक मेला रखवाएंगे हर साल जो होगा तो यह ना हर साल ही होता है और यह जगे है इस जगे का नाम है कैमारा जो कोटी के अंदर आता है कोटी बावर जो आप यह देख रहे हैं इसमें ही देवदार के पेड़ है और इसके आसपास बिल्कुल भी कोई पेड़ पौध है नहीं है बिल्कुल खाली है जो देवबंध है यहां पे एक मंदिर है वह बहुत जादा गर्मी होती थी बहुत जादा दूप से तपते थे तब उन्होंने वह बीच यहां पे दिया था आप देख सकते हो और है भी यह बिल्कुल यह पूरा देवदार का जंगल है इसके आसपास बिल्कुल खाली है देवदार के पेड़ आसपास बहुत सारे हैं जिसके वज़े से हमेला में बहुत ठंडक रहती है एतनी जादा गर्मी नहीं होती जब कि इतनी भीड़वाट होती उसके बाद भी इंसान वहां रहके अच्छी से दर्शन कर सकता है खापी सकता है उसके बाद आराम से घरा सकता है ऐसा माना जाता है मान्यता भी तब होती जून की महिने में जो इमेला लगता है, साल में एक बार ही उनको देखने को ऐसे मिलता है, उनकी पल की बाहर निकलती है, बहुत दूर-दूर से आते हैं, यहां पर लोगदर्शन का निकलती है, मतलब कोई भी कहीं काम पर है, कुछ भी है, अगर हो सकता है, तो वो टाइम नि जितना मुझे पता था, उतना बताना मेरा फर्ज है, तो मैंने बता दिया, अभी हम चल रहे हैं से, और हवा चलना स्टार्ट हो गए, मुझे डर लग रहा है, आगे-ागे यह लोग है, दो सवारी, तीसरी मैं हूँ, तो बाकी लोग हम से आगे चले गए हैं, उन्होंने हम पानी भरा था, पानी पिया था, ठंडा ठंडा पानी, एक वेठी है इदर था खार के, एक भर्य महा पे पानी, यहां पर है एक दम और गेनिक, नेचर से निकला हुआ पानी, और इदर इतना जड़ी बूटी है, घास वगेरा है, इसलिए गाउं के पानी में इतने जाथा बिमारी नहीं होता है, ना उसमें कुछ मिलाना पड़ता है, कि नाशर की, क्या-क्या डालते हैं, कुछ जो ब्लीचिंग बाॉर्डर, कुछ डालते शायद शहरों में, तो वो कुछ चीज की जरूद नहीं होती है, हिहां पर मज्जे से आप पी सकते हो, पानी कहीं भी पहन का चोटी वाली, और हम लोग कोई के पास बैठे हैं, भी बड़ी मुश्किल से पहुंचे, इतना बुरा हाल हो गया, और जुत्ती जो मैं पहन के गई थी, मतलब इतना फढ़ गया हो, मैं क्या बता हूं, और मेरे पैर कार्ट दिये पूरे, जुत्ती का हालत देखो ग क्योंकि यहां पर आवाज कर रहा है, यह जो सामने दिख रहा है आपको, यह हमारा गाओ, यहां पर जाना है हमने अभी अभी बज़ रहे हैं, च्छे तक हम वापस घर पहुंच चुके हैं, और आज हवा नहीं चली भगवान की क्रिपास से, अभी तक हमारे घर पहुंचन दो बार आग लग चुका यहां पर पहले भी लगी थी और दुबारा भी फिर से जल गया है यह बारिश भी नहीं अगर बारिश होती तो फिर घास जम जाता तो सही रहता लेकिन बारिश ना होने के कारण जंगल में घास भी नहीं है और आज अच्छा लगा मतलब दर्शन बिचारी इसका इंस्टाग्राम है यह चोटी बच्ची है स्कूल करती है फॉन भी नहीं है रिल भी नहीं है कुछ भी नहीं तो अभी हम जा रहे घर की और और इस वीडियो कहीं खतम करते है आज के लिए इतना ही क्यूंकि जादा लंबा वीडियो बना कर भी कोई फाइद